Hello everyone, this is Rupesh Mishra and I welcome you all to your channel that is MathVath. आपका स्वागत करता हूं आपके चैनल पर। जैसा कि हम लोगों ने अभी इससे पहले दो वीडियो और किया हुआ है, जिसमें हम लोगों ने differential equation का ही फर्स्ट चैप्टर कर रहे हैं अभी, क्योंकि फर्स्ट चैप्टर ऑलमोस्ट फिफ्टी पेजेस का है, फिफ्टी टू सिक्सटी पेजेस का है, तो उसे भी करने में टाइम लगेगा, तीन दो तीन वीडियो में हो जाएगा। और लेकिन कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि सर मैकेनिक्स पहले पढ़ा दीजिए, तो मैं स्टार्टिंग में ही बोला था कि मैकेनिक्स और डिफरेंशियल दोनों ही आपके दो पेपर होंगे, ठीक है, दो पेपर होने वाले। तो मैं पैरेलली लेके चल रहा हूँ कि मैकेनिक्स में एक चैप्टर ख़त्म हो चुका है, उसमें एक दो परसेंट है, तो वो एम सी क्यू बेस्ड मुझे पढ़ाना है, तो एम सी क्यू के लिए स्पेशल आपको स्पेशली अलग से वीडियोस बना के मैं दूंगा, ठीक है। उसके लिए अलग से एक सेक्शन होगा मैकेनिक्स के लिए, एम सी क्यू का पूरी की पूरी PLAYLIST होगी, ठीक। शॉर्ट में जितनी चीज़ें मिलेंगी हमको वो सब आपको दी जाएंगी। और वो ऑलमोस्ट एक चैप्टर ख़त्म हो चुका है। अब डिफरेंशियल का मैं एक चैप्टर ख़त्म करना चाहता हूँ, तो आप लोग प्लीज़ पीसफुली एक एक चैप्टर स्टार्टिंग से पढ़ते रहो, क्योंकि एग्ज़ाम तो दोनों का अलग अलग होना है ना। मैकेनिक्स में कुछ कवर हो जाएगा, डिफरेंशिएशन में, डिफरेंशियल कैलकुलस में कुछ ख़त्म हो जाएगा, तो दोनों में स्कोर करेंगे आप। ऐसा पता चला कि एक में ख़त्म करा दूँ और दूसरे में आपको ज़ीरो आता है, मतलब कुछ नहीं आता तो ज़ीरो आएगा, फिर कोई मतलब नहीं निकलेगा। इसलिए मैं पैरेलली दोनों को पढ़ा रहा हूँ। सो आप लोग प्लीज़ पीसफुली सपोर्ट कीजिए, साथ में पढ़ते रहिए। जो चैप्टर इसका पढ़ रहा है अभी, जैसे ये ख़त्म हो रहा है, जैसे ही ख़त्म होगा तुरंत आ, क्या कहते हैं आपका मैकेनिक्स का एक और चैप्टर मैं स्टार्ट कर दूंगा। हो सकता है साथ ही साथ, हो सकता है, मैं पूरा वादा नहीं कर रहा हूँ कि मैकेनिक्स का दूसरा चैप्टर और डिफरेंशियल साथ में स्टार्ट कर दूँ, ठीक है। डिफरेंशियल तो चल ही रहा है, मतलब फर्स्ट चैप्टर इसका, तो कोशिश यही करूँगा कि ये पहले ख़त्म कर दूँ इसका एक चैप्टर, एक एक चैप्टर ख़त्म होता रहे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, बर्डन कम होगा, ठीक है, और ईजिली बर्डन कम हो जाएगा। तो आप लोग साथ दें और पढ़ते रहें। चलिए हम लोग चलते हैं अपने पॉइंट पर जो हम लोग पढ़ रहे थे। सो देखिए, वहाँ पे हम लोगों ने Complementary function फाइंड आउट करने के लिए तीन पॉइंट पढ़ लिए थे, इमेजिनरी तक हम लोगों ने पढ़ लिया था। जो थर्ड पॉइंट था अपना, मैं वहाँ से एक बार आपको और बता देता हूँ। थर्ड पॉइंट में मैंने बताया था कि अगर एम की value alpha plus i beta type आए, मतलब आई आप समझ रहे हो ना, अल्फ़ा प्लस माइनस, क्योंकि ये पेयर में आते हैं हमेशा, alpha plus minus i beta, ठीक है, दो होंगे क्योंकि इमेजिनरी हमेशा दोनों एक साथ आते हैं, ठीक है। तो इसके केस में हम लोग का जो हम लोगों ने निकाला था टोटल सी एफ कह सकते हो आप उसको, Complementary function बोल सकते हो या फिर टोटल फंक्शन भी बोल सकते हो। ये हमने क्या बताया, इसके तीन फॉर्मूले बताए थे, ठीक है। जो फर्स्ट फॉर्मूला मैं लिख दे रहा हूँ, e power alpha x within a bracket c one cos beta x plus c two sine beta x, है ना, ये तो बताया था। इसके दो फॉर्मूले और बताए थे मैंने, है ना। तो क्या करना है, इसी को कंटिन्यू करना है मुझे, ठीक है। तो कंटिन्यू क्या करते हैं, ध्यान से सुनिए। देखिए जो फोर्थ पॉइंट है आपका, अगर आपका एम रिपीट कर जाए, मतलब इसी केस में जो आपका इमेजिनरी रूट्स हैं अगर वही रिपीट कर जाए, लेट्स से कि m is equal to, let's say आ गया alpha plus i beta दो बार आ गया alpha plus minus i beta, दो आ गए रूट्स, मतलब जैसे रिपीट कर गया दोनों के दोनों। तो रिपीट में जैसा हम लोगों ने लास्ट वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा एक बार देख लीजिएगा, रिपीट, रिपीटेड रूट्स को हम लोग कैसे लिखते हैं सी एफ में, मैं बताता हूँ। देखिए जैसे आपने इमेजिनरी को लिखा है ऊपर, एग्जैक्टली वही चलेगा, ई पावर अल्फा एक्स तो सेम ही रहने वाला है यहाँ की तरह। अब आते हैं ब्रैकेट के अंदर, देखिए यहाँ कांस्टेंट नंबर वन है, तो जहाँ पर कांस्टेंट होता है सिर्फ वहीं पर रिपीटेड रूट्स का डिफरेंस आता है, थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है। C one plus C one plus C two x, दो रूट थे ना रिपीट हुए, पॉजिटिव वाला भी दो बार रिपीट हुआ, नेगेटिव वाला भी दो बार। और इसके साथ आप कॉस बीटा एक्स लिख दो, ठीक है, प्लस ऐसे ही सी वन सी टू हो गया, तो यहाँ पे इसकी प्लेस पर आप कर दो C three plus C four x और साथ में साइन बीटा एक्स, ठीक है। तो ये आपका रिपीटेड रूट्स के लिए। अगर मैं एक और अल्फ़ा प्लस माइनस बीटा अगर इंक्रीज कर देता तो क्या होता, कितना सा अंतर आता भाई। तीसरा अगर मैं एक, एक और बढ़ा देता, लेट से तीन रूट्स हैं सेम आ गए, तो यहाँ पर देखिए इस प्लेस पर C one plus C two x plus C three x square हो जाता, और यहाँ पे भी C three plus C four x plus C five x square हो जाता, ठीक है। जितनी बार रिपीट करेगा बस इतना सा डिफरेंस आएगा। तो अभी मैं सिर्फ दो को ही लेकर एग्जाम, मैंने एग्जाम्पल आपको बताया है, अब आ, मतलब फॉर्मूला बताया, एग्जाम्पल एक देख लेते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन आपके सामने d square plus one whole square y equals to zero. देखिए ऑक्सिलरी इक्वेशन आपको लिखना आता है, मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ। ऑक्सिलरी इक्वेशन क्या होगी, डी के प्लेस पर आप एम कर दो। अच्छा वैसे एक चीज़ आपको बताऊँ, ये जो आप d square plus one whole square d y sorry y लिखते हो, ये केवल डी का फंक्शन होता है ना, इतना जो है इसको आप एफ डी भी लिख सकते हो। Here f d is what, f d is d square plus one whole square. ये मैं सिर्फ एक नोटेशन बता रहा हूँ जिससे कि आगे के कुछ क्वेश्चन मैं समझाऊँ, एम सी क्यू में आपको चीज़ें बताऊँ, particular integral बताऊँ, तो आपको अच्छे से और भी क्लियर होगा। अगर मैं ऑक्सिलरी इक्वेशन लिखने जा रहा हूँ तो आपको पता है डी के प्लेस पर एम हो जाता है और, और y को हटा देना होता है, या you can say that कि y के प्लेस पर वन पुट कर देते हो आप, इक्वल्स टू ज़ीरो। अब देखिए इसको सॉल्व कैसे करते हैं। सबसे पहली बात तो ये जो आपने लिखा है ना स्क्वायर, आप दिमाग में आपके होगा कि आप स्क्वायर को हटा करके स्क्वायर रूट बना दो, लेकिन ऐसा नहीं करना है। इसको आप ऐसे लिख सकते हो, you can write it as m square plus one two times into m square plus one, और ऐसे ही करना चाहिए, ठीक है। पावर को ज़ीरो में ऐसे भेज करके हटा देना गलत है, ठीक है, क्योंकि जितनी पावर होती है वेरिएबल के उतने आंसर ज़रूर आते हैं। सो, या फिर आपका ये ज़ीरो होगा या तो ये ज़ीरो होगा। So m square plus one is equal to zero, और सेकंड वाला भी वही कह रहा है, m square plus one is equal to zero. देखिए यहाँ से एम की वैल्यू आप फाइंड आउट करोगे ना, so you will get plus minus i.
यहाँ से भी आप वही लेने वाले हो, you will get plus minus i. ठीक है, अब ये तो रिपीटेड हो गया एक तरीके से बात की जाए। मैं अगर यहाँ पे लिखूँ m has value which is plus minus i one time और plus minus i second time, दो बार ही आ गया। अच्छा ठीक है, प्लस माइनस आई को क्या आप ये लिख सकते हो zero plus minus one i, ये मैं बिल्कुल उसके फॉर्म में लिख रहा हूँ, अल्फ़ा प्लस आई बीटा के फॉर्म में, जिससे कि हेल्प हो जाए थोड़ा आपकी। अब देखिए दो बार ही रिपीट कर गया, दो बार ही आ गया, तो दो बारी में देखिए क्या चेंजमेंट आता है, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बारी। देखिए दो बारी लिखने की वजह से सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर देखिए क्या हो गया, कांस्टेंट के साथ। देखिए जब भी रिपीट होगा, सिंपल सी बात याद रखिए, जब भी रिपीट होगा तो जहाँ जहाँ कांस्टेंट है उस कांस्टेंट के साथ एडिशन में सेकंड कांस्टेंट जितनी बार रिपीट हुआ होगा उतनी बार कांस्टेंट होगा और एक्स की पावर्स बढ़ती चली जाएंगी। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए एक्स की, एक्स तो है ही नहीं, मीन्स यहाँ पे एक्स पावर ज़ीरो होगा, तभी तो नहीं है, एक्स पावर ज़ीरो यहाँ पे होगा। यहाँ पे देखिए एक्स पावर वन है, अगर तीन बार रिपीट करता है तो x power two, x power three, ऐसे करते करते हम लोग बढ़ाते चले जाते हैं। ठीक है, क्लियर होगा आपको ये चीज़। चलिए आगे देखते हैं। अब इसके केस में क्या करना है। सो देखिए एम की वैल्यू क्या आई आपके सामने अभी, zero plus minus one i, और यही चीज़ दो बार आई है ना, zero plus minus one i. ठीक है, ठीक है, तो हमारा सी एफ क्या होगा, Complementary function बोलो, चाहे आप उसका कंप्लीट सॉल्यूशन भी बोल सकते हो उसे। Y is equal to, और you can say that C F is equal to, दोनों ही लिख सकते हो। ठीक है, so y is equal to, y is equal to क्या होगा भाई, दो बार रिपीट हुआ है ना, ई पावर अल्फा एक्स तो पहले ही आ जाएगा, अल्फा यहाँ पे ज़ीरो है तो ज़ीरो एक्स हो जाएगा, है ना, और within a bracket c one plus x c two times cos beta x, beta means one x plus ऐसे c three plus x c four, sorry ये फोर नहीं लग रहा है, फोर, सी फोर और साइन बीटा एक्स यानी वन एक्स। ठीक है, सो अभी जो थोड़ा बहुत सॉल्व हो सकता है, you can write that solution directly. क्या लिखते हैं देखिए ज़रा, ई पावर ज़ीरो मीन्स वन ही हो जाएगा, तो इसे हटा सकते हैं आप, सिंपली लिख सकते हैं c one plus x c two और आपका कॉस वन एक्स को आप सिंपली कॉस एक्स लिखिए, plus c three plus x c four को आप सिंपली ऐसे ही रहने दीजिए, प्लस थोड़ा सही से लगा लीजिएगा, साइन वन एक्स को साइन एक्स लिख दीजिए। So this is your answer when m has values which are imaginary and In addition to repeated roots. अगर इमेजिनरी रूट्स आए हैं और साथ ही साथ रिपीट कर रहे हैं, so you will have to write the answer like this. Okay, अच्छा आगे बढ़ते हैं। एक और सी एफ का आपका बचा हुआ है पॉइंट, वो भी बता देता हूँ। अब बात आती है, अभी तक जितने हमारे एम के वैल्यूज़ थे वो रियल थे या तो इमेजिनरी थे। रियल में भी कैसे थे, रेशनल रूट्स थे। अब एक बचा है वो इरेशनल रूट होगा, रियल तो होगा ही, साथ में इरेशनल होगा। अब देखते हैं उसको। देखिए देखिए if m has a value which is irrational, ठीक है, इरेशनल कैसे होगा, देखिए कुछ मैं इसको ऐसे लिख रहा हूँ, इरेशनल के साथ आपका रैशनल एडेड अगर कर दिया जाए, सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए, तो यह इरेशनल मैं रूट बी को कर रहा हूँ, ठीक है। केवल इरेशनल मैं केवल अंडर रूट बी भी लिख सकता था, वहाँ पे अल्फ़ा की वैल्यू को ज़ीरो कर देता, तो कोई बात नहीं है। अगर रैशनल और इरेशनल ऐड होते तो भी इरेशनल ही आता है। यहाँ पे अगर आपको मन में आ रहा हो कि सर केवल रूट बी करेंगे तो भी तो इरेशनल होगा, हाँ अच्छी बात है, तो वहाँ पे अल्फ़ा की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी और क्या है, ठीक है ना। सो ये जो एक परफेक्ट मैच है पूरा का पूरा इरेशनल लिखने का, ठीक है। सो अगर ये है तो कुछ ये आपको वैसा नहीं लग रहा alpha plus minus i beta type? हाँ बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। जब आप, आपका जो रूट्स आते हैं इमेजिनरी आते हैं, तो वो भी प्लस माइनस के साथ एक साथ ही पेयर में आते हैं, तो आपको पता होना चाहिए ये रूट में भी, रूट में भी अगर स्क्वायर रूट या जो आपकी ये स्क्वायर रूट लगी है, इसमें भी अगर एम की वैल्यू आती तो भी पेयर में ही आती है, इसीलिए मैंने प्लस माइनस को एक साथ लिखा है। आप चाहे श्रीधराचार्य जो मेथड होता था, रूल होता था, उससे भी देखेंगे ना, तो अगर रूट में वो रह जाता है तो उसका आंसर रिपीट करके आता है, ठीक है। और एक जैसे ही दोनों होते हैं, अल्फा प्लस माइनस बीटा ही करके होता है, एक प्लस में होगा एक माइनस में होगा, ठीक है। तो इसके केस में मैं इसको इससे रिलेट क्यों कर रहा हूँ, मैं इसको इससे रिलेट क्यों कर रहा हूँ अभी आप समझ जाएंगे। इसका सी एफ मैं आपको बताता हूँ, सी एफ का फॉर्मूला क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा। इसका C F exactly alpha plus minus i beta के जैसा ही होता है, जैसे कि ई पावर अल्फा एक्स आप लिखते हो ना, एग्जैक्टली इसमें भी ई पावर अल्फा एक्स रहता है, ठीक है, within a bracket c one cos beta x आप लिखते थे, है ना। यहाँ पर आ जाएगा अंडर रूट बीटा एक्स, क्योंकि अंडर रूट में ही है ही एक्स, बिल्कुल इसके जैसा, इसी में ऐसे लिखते थे, प्लस सी टू साइन, एक चीज़ यहाँ पर रह गई, एक सेकेंड, सेम ऐसे यहाँ पे लिखते हो आप, लेकिन बस एक हल्का सा और चेंजमेंट रहता है, हाइपरबोलिक के साथ आता है आपका अंडर रूट बीटा एक्स, ठीक है, plus c two sine hyperbolic under root beta और साथ ही साथ एक्स, ठीक है। सो इसमें और इसमें ज़रा सा डिफरेंस था, इसमें हाइपरबोलिक नहीं होता था, बाकी सब एक जैसा होता था, ठीक है, और अंडर रूट बीटा की जगह पे बीटा होता था, ठीक है। और इसके केस में मैंने तीन फॉर्मूले बताए थे, यहाँ पे भी आप तीन फॉर्मूले ध्यान रखिए, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए एक तो ये वाला था और एग्जैक्टली दूसरे की तरह ही दूसरा वाला भी है, दिखाता हूँ। देखिए जैसे उसमें था ना ई पावर अल्फा एक्स तो बाहर था ही, लेकिन साथ में सी वन आ गया था ना वहाँ पे, तो c one e power alpha x, और जब आप कॉस या साइन लिख रहे होगे तो क्या होगा, देखिए अगर आप साइन लिख रहे होगे तो साइन हाइपरबोलिक और under root beta x plus c one यहाँ हो चुका, सी टू यहाँ पे। जिन लोगों ने पिछली वीडियो देखी उन्हें ये बिल्कुल एकदम क्लियर हो रहा होगा कि मैं कैसे लिख रहा हूँ, ठीक है। और थर्ड, आप इसी को ही कॉस में भी लिख सकते हो। कैसे कॉस में लिख रहे हैं, c one e to the power alpha x cos hyperbolic under root beta x plus c two. ये तीनों आंसर हो सकते हैं इमेजिनरी के केस में और इरेशनल रूट के केस में, ये तीनों आंसर हो सकते हैं। उसमें भी तीन थे, इसमें भी तीन थे, ठीक है। सो ये किस लिए बताया जा रहा है, ये एमसीक्यू पर्पज से बताया जा रहा है तीनों के तीनों, क्योंकि एमसीक्यू बनाना है उनको तो कुछ तो घुमाएंगे ना, तो मैं सारे ही बता दे रहा हूँ, वो घुमा के देख लेते हैं कहाँ से घुमा लेते हैं, ठीक है। इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन आपके सामने है इरेशनल रूट्स को लेकर के। देखिए ये तो आपका एफ ऑफ डी है, है ना, यहाँ पर एफ ऑफ डी जो है आपका which is what, d square minus four d plus one, function of d है ना, इसलिए मैंने एफ ऑफ डी लिखा है। अगर मैं इसका ऑक्सिलरी इक्वेशन लिखूँ तो क्या होगा, क्या होगा ऑक्सिलरी इक्वेशन, बस वही जहाँ जहाँ डी है वहाँ वहाँ एम रख दीजिए, और वाई बचा ना यहाँ पे देखना है आपको, वाई की प्लेस पर समझ लीजिए वाई हटा दिया मैंने, या तो वाई की प्लेस पर वन रख दिया, इक्वल टू जीरो हो गया। अब यहाँ पे एम की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। सो देखिए पावर टू है, क्वाड्रेटिक है, क्वाड्रेटिक आपको अच्छे से सॉल्व करना आता होगा, आना चाहिए भी। मिड टर्म स्प्लिटिंग से हो जाएगा, श्रीधराचार्य रूल से हो जाएगा, और you can say that perfect square method से हो जाएगा। तो मैं डायरेक्टली आपके सामने आंसर लिख रहा हूँ। You can use your Shridharacharya method और you can use that whatever your name is in C B S E board rule method या फॉर्मूला। डायरेक्टली आप इसे फाइंड आउट करोगे, so m will be what, m will be two plus minus root three. अब सच में देखिए तो ये इरेशनल है, है ना, यानी जो फोर, फिफ्थ पॉइंट अभी जस्ट पढ़ा है एम का, उसके बाद हमने सी एफ फाइंड आउट किया तो वो है ये। अच्छा देखिए अब सी एफ फाइंड आउट करते हैं। सी एफ यहाँ पर इक्वल टू तो जीरो है, मतलब यहाँ पे क्यू की वैल्यू तो जीरो है। अब क्यू क्या है, लोग जो नए पढ़ रहे हैं उन्हें पिछली वीडियो में जाकर के पता चलेगा कि क्यू क्या है, इसलिए पिछली वीडियो जरूर देख लीजिएगा। तो यहाँ पे क्यू जीरो है, इसलिए यहाँ पर जो कंप्लीट सॉल्यूशन है, Complementary function है, you can say this as y, complementary function को आप वाई भी बोल सकते हो क्योंकि यहाँ पे क्यू जीरो है। So y is equal to, ये इरेशनल फंक्शन है, तो इरेशनल केस में तीनों के तीनों आंसर हो सकते हैं। मैं कोई एक लिख देता हूँ, e to the power alpha x, यहाँ अल्फा है टू आपका, और within a bracket c one cos hyperbolic under root three x, ठीक है, और plus c two Sine hyperbolic under root three x और ब्रैकेट ऑफ, आप यहाँ भी चाहो तो ब्रैकेट लगा सकते हो। So this is our Complementary function, और you can say that the total solution of this, solve करने को बोला था, इसलिए सॉल्यूशन हमारा आ गया। तो आपका सी एफ पूरी तरीके से ख़त्म हुआ। इसके अलावा आप एक बात सुनिए, देखिए मैं यहाँ पर दो बुक्स को कवर कर रहा हूँ, एक कृष्णा पब्लिकेशन, ठीक है, बहुत ही अच्छा, पूरा यूपी में पूरा चलता है ये, अच्छे से चलता है, बहुत अच्छा पब्लिकेशन है। आपके प्रॉपर गोरखपुर का जो पब्लिकेशन है वंदना पब्लिकेशन, ठीक है, दो पब्लिकेशन पे मैं सीधा सीधा नज़र रखा हुआ हूँ, ठीक है, मिक्स करना है इसका। और एक पब्लिकेशन आपका यहाँ नहीं मिलेगा आपको, Epsilon publication, that is of Kanpur, Kanpur का एडिशन है ये। सो इन तीनों से जो मुझे अच्छी अच्छी चीज़ें मिलती हैं वो मैं ऐड कर देता हूँ, ठीक है। बाकी आपका जो प्रॉपर वंदना जो पब्लिकेशन है वही आप जो सॉल्व कर रहे होगे, अगर आप किसी भी चैप्टर से रिलेटेड, जैसे मैंने ये एक्सरसाइज मेरी ख़त्म हो चुकी है, फर्स्ट एक्सरसाइज है आपकी वंदना में भी और एप्सिलॉन में भी, ये ख़त्म हो चुकी है। आप क्वेश्चन लगाएंगे, if you find any you know such difficulty in question then you can directly ask, आप डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हो, कहाँ पर, टेलीग्राम चैनल पे आप डायरेक्टली पूछ सकते हो कि सर इसका आंसर मुझे चाहिए या इसका सॉल्यूशन चाहिए। So there you have to upload that photo of the question, एक फ़ोटो आपको भेजना कि सर एग्जैक्टली यही क्वेश्चन बता दीजिए। सो, उसका सॉल्यूशन, अगर वो बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, आप, आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, तो इस पर एक सेपरेट वीडियो सॉल्यूशन का मैं बना दूंगा, या फिर वहीं के वहीं आपको एग्जैक्टली सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा मैं, ठीक है। और उसकी चर्चा एक बार वीडियो में भी कर दूंगा कि हाँ ये ऐसे क्वेश्चन था, मैं बता देता हूँ, या अगले वीडियो में आपको वो क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा, ठीक है। But you have to demand for that, आप उसके लिए डिमांड करोगे तो ही। बाकी अगर आप वैसे सॉल्यूशन तो सारे के सारे ऑलमोस्ट हो जाने चाहिए, हो जाएंगे, नहीं होंगे तो आप पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो सी एफ तो ख़त्म हो चुका है, अब हम लोग बात करेंगे particular integral. देखिए स्टूडेंट्स, अब ये एक और पार्ट है particular integral, ये इसको मैंने डिस्कस किया था थोड़ा सा पिछले वीडियो में कि होता क्या है। अब थोड़े से पढ़ेंगे कि क्या है एग्जैक्टली। देखिए अगर हमारी जो differential equation है वो इस फॉर्म की होती थी, जो a, a naught d power n, a one d power n minus one, d मतलब डिफ्रेंशिएशन कितनी बार करना है वो उसकी पावर में लिखा हुआ है, और एट लास्ट आपका ए एन होता था, फिर उसके साथ वाई मैंने कॉमन पहले ही ले रखा है, इक्वल टू में मैं ज़ीरो लिखता था या फिर क्यू लिखता था, ठीक है। सो लेफ्ट वाला जो पार्ट होता था, लेफ्ट वाला पार्ट आपको क्या देता था, सी एफ देता था, ठीक है। लेफ्ट वाला पार्ट से आपको Complementary function मिलता था, बट राइट वाले पार्ट से you will get the particular integral which is P I in short. Right hand side से आपको क्यू फाइंड आउट होगा, ठीक है। अब सुनिए, ये जो आपका सी एफ का जो पोर्शन है इसमें y को छोड़कर जो बाकी का बचा उसे हम लोग एफ ऑफ डी पढ़ रहे थे अभी, function of d is equal to q लिख सकता हूँ अब इसे, ठीक है। अब ये जो फंक्शन ऑफ डी है अगर मैं इसे राइट हैंड साइड भेजूँ सो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, वन अपॉन मतलब y लेफ्ट में हो जाएगा और वन अपॉन जो है एफ ऑफ डी वो आपका नीचे चला जाएगा और क्यू के साथ, ठीक है। सो आपके सामने जो ये y निकल के आ रहा है, this y will be called as particular integral, इसे ही particular integral बोलते हैं। मीन्स आपका जो भी d में इक्वेशन होगी उसको q के अपॉन में, मतलब वन अपॉन समथिंग लिखूंगा, इसी तरीके से लिखना है, q के अपॉन में मत लिख देना, बस लेफ्ट में लिखना है। तो ये आपकी particular integral आ जाएगा। और जब सी एफ भी आपने निकाल लिया और पी आई भी आपने अगर निकाल लिया तो उसके बाद दोनों को ऐड करके आप पूरा पूरा सोल्यूशन दे सकते हो, ठीक है। When q has some value. अब यहाँ पे q क्या है वो समझते हैं। Q चार से पांच तरीके के हैं, एक्सपोनेंशियल है, ट्रिग्नोमेट्रिक है, एल्जेब्रिक है, वो सारे पढ़ने हैं हमको, उनको कैसे डील करना है और उन सब पे कैसे कैसे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो चलिए पी आई सॉल्व करने का तरीका देखते हैं, क्यू कितने तरीके के उनको देखते हैं, चलिए देखते हैं। देखिए पी आई, सबसे पहला पी आई हम लोग देखने जा रहे हैं, when q is equal to, मैं क्यू की कुछ वैल्यू दे रहा हूँ, when q is equal to e to the power a x. जब q a e की पावर ए एक्स टाइप होगा तो आप पी आई कैसे फाइंड आउट करोगे, ध्यान से सुनिएगा। देखिए सिंपल सी बात है, पी आई का फॉर्मूला तो पहले पढ़ चुके हैं, क्या one upon f of d और यहाँ पर क्यू होता था ई पावर ए एक्स, ठीक है। देखिए P I find find out करने के लिए ई पावर जो ए एक्स है वहाँ पर जो ए लिखा हुआ है वो ए अगर मैं डी के प्लेस पर पुट करता हूँ इस ए को और वो ज़ीरो ना आए, सो हमारा जो पी आई होगा जहाँ जहाँ डी होगा वहाँ वहाँ ए रखने पे आ जाएगा, यही हमारा पी आई हो जाएगा इफ़ अगर एफ ऑफ ए ज़ीरो के इक्वल ना आया तो। सिंपल, यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये क्लियर है बात। लेकिन अगर इसी में ही मैं बात करूं कि स्टार बना के बात कर देता हूँ, स्टार बना देता हूँ, ठीक है, देखिए स्टार बना देता हूँ इसी में ही, अगर ज़ीरो नहीं आए तो सिंपल डी की प्लेस पर ए रख देना है और वो हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर ये ज़ीरो आया, but if On putting a in place of d, on putting a in place of d ना, एक सेकेंड, अगर मैं यहाँ पे ए पुट कर दिया मैंने और वो आ गया ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो मिल गया अगर आपको, तब आपको क्या करना है, तब पी आई जो आपका आने वाला है, then P I is equal to, ध्यान से देखिएगा इस बात को, अगर ऐसा होता है कि ज़ीरो आ गया और आपको f of d times e power a x करना है, तो आपके दिमाग में भाई मैं पहले सोच लूँगा कि ए मैं यहाँ पे पुट करता हूँ तो ये ज़ीरो मुझे दे दे रहा है, है ना, यहाँ पर ही मेरे को ज़ीरो दे दे रहा है। तो जैसे ज़ीरो दे देगा तो मैं क्या करूँ, उससे बचने की कोशिश करूँगा कि ज़ीरो ना आए, क्योंकि देखिए डिवीज़न में ज़ीरो आ जाता है अपॉन में तो वो इन्फिनिटी दे देगा भाई, और इन्फिनिटी कोई सॉल्यूशन थोड़े होता है। तो एक बड़ा ही आ, सिंपल सा तरीका है इससे बचने का। क्या ये जो आपका ए दिख रहा है आपको, ए को करना क्या है, ए को उस जहाँ जहाँ डी होगा हमारा, जहाँ जहाँ डी होगा उस ए को वहाँ पर ऐड करके आगे बढ़ा देना है। मतलब ध्यान से सुनेगा, ई पावर ए एक्स अब आ जाएगा बाहर, और जहाँ जहाँ आपका डी होगा वहाँ वहाँ पर ये ए उसमें ऐड हो जाएगा। और फिर ई जब बाहर चला गया तो बचा कितना, वन, वन बचा ना, अच्छा ठीक है। तो क्या करेंगे फिर इसके बाद, इसके बाद का एक छोटा सा पॉइंट और है वो भी बता देता हूँ। देखिए देखिए जितना जितना पावर होगा अपॉन में डी का, जैसे हो सकता है डी पावर टू हो, ठीक है, या फिर डी पावर वन ही हो, मैक्सिमम वन ही पावर हो। सो करना सिर्फ इतना सा रहेगा कि वन अपॉन जो आपका f of d plus a आप कर रहे होगे और यहाँ पे वन होगा आपका, ठीक है, तो जितना भी होगा उतने टाइम्स आप क्या करोगे, इंटीग्रेट कर दोगे इसको। क्या करोगे, इंटीग्रेट करोगे, क्योंकि वन अपॉन डी क्या होता है भाई, डी होता है डिफरेंशिएशन, वन अपॉन डी क्या होगा, इंटीग्रेशन, सिंपल सी ये बात है। आप इसको इंटीग्रेट करोगे उतनी ही बार, जैसे हो सकता है कि जो फंक्शन ऑफ डी है वो डी पावर टू तक जा रहा हो तो दो बार इंटीग्रेट करोगे, तीन बार जा रहा होगा तीन बार इंटीग्रेट करोगे, एक बार जा रहा होगा एक बार इंटीग्रेट करोगे। ये बात क्लियर है। आपका ई की पावर एक्स तो बाहर था ही, ई की पावर ए एक्स तो बाहर चला ही गया था, ये आपका पी आई है, ठीक है। ये सबसे पहला केस है पी आई का जब हमें क्यू कैसा होता है, ई पावर में होता है। एक क्वेश्चन देखते हैं इस पे बेस्ड, ठीक है, इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन देखेंगे तो आपको और अच्छे से क्लियर हुआ कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। देखिए मैं क्वेश्चन लिख लेता हूँ। देखिए student, solve this differential equation है ये। अब देखिए यहाँ पे इक्वल टू में ज़ीरो नहीं है, you have, you have Q with some value, Q की कुछ वैल्यू है यहाँ पर, ठीक है। इसका मतलब पी आई निकालना पड़ेगा। आप लोग सी एफ निकालना तो पहले से जानते हो, मैं सिर्फ यहाँ पे पी आई आपको निकालना बताता हूँ, ठीक है, ठीक है ना। तो सी एफ आप मुझे कमेंट करोगे, ठीक है। कमेंट क्या करना है आपको, टेलीग्राम पे उसे सॉल्व करके भेजना है। मैं आपको डायरेक्टली, अगर मैं डायरेक्टली बताऊँ तो चलेगा, चलिए आप लोग सॉल्व करके मेरे को सी एफ बता देना, ठीक है, मैं नहीं बता रहा हूँ। C F for U in H W, C F आप करोगे, मैं पी आई बताता हूँ इसका। चलिए देखिए पी आई समझते हैं, सी एफ तो वैसे भी निकाल लेंगे आप लोग। देखिए तो पी आई के लिए मैंने क्या करना है, देखिए यही तो हमारा एफ डी है, एफ डी तो यही है, F of D is equal to is what, D two D square S D plus one. मैंने क्या बताया, पी आई आप जब भी निकालते हो so P I is equal to one upon F of D into Q, और क्यू क्या है आपका, आप क्यू भी लिख सकते हो, यहाँ पे क्यू लिख लो, वन हो आपका ई पावर माइनस एक्स, ठीक है। वैल्यूज़ रखते हैं ज़रा, तो one upon this is D square minus two D plus one, और आपका क्यू कितना है, ई पावर माइनस एक्स। देखिए कंटिन्यू करता हूँ, देखिए सो फिर आपने कंटिन्यू किया उसे P I is equal to one upon E power minus x था ना, ई पावर माइनस एक्स को मैं माइनस वन एक्स लिख देता हूँ, ठीक है, और D square minus two D plus one. मैंने क्या बताया था, जहाँ जहाँ डी है वहाँ वहाँ आप पहले ए रख के देख लो अगर ज़ीरो बन रहा है कि नहीं। वैसे रख के अगर मैं देख लूँ, अगर चेक करूँ इसे ज़ीरो नहीं बन रहा है, मैंने चेक कर लिया, आप रफ में पहले चेक कर लेना। माइनस वन स्क्वायर हो गया आपका यहाँ पे, minus two times minus one, क्योंकि माइनस वन ए की जगह पे लिखा है ना इसलिए मैंने इसे लिख दिया, और e power minus one x लिख लो या माइनस एक्स लिख दो, तो सॉल्व करोगे आप। सो कितना आ रहा है, minus one, this is sorry plus one आ जाएगा ना, तो plus one plus two and plus one e to the power minus x is equal to e power minus x divided by four. This is your P I. C F आपने निकालना सीख लिया है। आप क्या करोगे, at last the solution will be what, C F plus P I. आप सी एफ जो भी आएगा उसके साथ पी आई को ऐड करके लिख दोगे, and this is your answer. If your answer will, uh, will be there then you can send that answer to our channel, that is Telegram, है ना। टेलीग्राम पर जो चैनल है उस पर आप सेंड कर सकते हो, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, ये आपको क्लियर हुआ होगा। पी आई का जो फर्स्ट पॉइंट है ई पावर ए एक्स वाला, वो आपका क्लियर हो गया। बस इसमें जो ज़ीरो वाला है वो मुझे बताना है, और जो आगे के इसके पॉइंट्स है पी आई के तीन चार और हैं, ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से पाँच हैं, तो वो भी अगले वीडियो में पूरा कवर करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। और मोस्ट प्रोबेबल एक या दो वीडियो में ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। सबसे बड़ा चैप्टर यही है, उसके बाद सारे चैप्टर्स छोटे हैं। तो पीसफुली और थोड़ा सा विश्वास रखते हुए आप लोग पढ़ाई कीजिए, डेफिनेटली ख़त्म किया जाएगा इसे टाइमली, ठीक है। और दोस्तों में अपने शेयर कर दीजिए, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट कर दिया करें, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं आपके अपने चैनल MathVath पर। Thank you.